जय हिंद दोस्तों, यूट्यूब की दुनिया में स्वागत है थारा। फिर खबर है HSSC से जुड़ी हुई और वो न्यूज़ है उसके मैं देने में लेट हो गया हूँ आपने, क्योंकि थोड़ी सी एक घटना हो गई थी। सलाह तो करी थी HSSC के ऑफिस में जाके आज खबर लेके आने की, लेकिन वही बात है, घरेलू आदमी समस्या हज़ार। निकला था गाड़ी लेके HSSC ऑफिस की तरफ, इतने में घर वाले ने रोक लिया, माँ ने रोक लिया, बोले कड़ा चल मैं क्या HSSC ऑफिस जाऊँ और एक खबर लेके आऊँ गर्मा गर्म, उड़ उड़दी उड़दी आई है। तो माँ बोली या तो खबर लिया या हरा लिया, दांती हाथ में पकड़ा दी भाई। तो मैं क्या मैं खबर ले आऊँ फिर हरा ले आऊँगा। बोला ठीक है तू पहले खबर लिया और चाय भी यूट्यूब पर पी लिया सवेरे। भाई गुस्सा में कह दिया बात, तारा भाई भी बहुत गुस्से है, मैंने भी गुस्सा आया और आपा भी सीधी सीधी कह दी, आपा तो ही भरा ही लियावांगे पहला, खबर बाद में ही लियावांगे। क्या करा भाई, ये यूट्यूब वालों तुम लोग तो व्यू भी कौन दो, चाह के घंटा दोगे सवेरे पहले, वो तो घर वाले देवेंगे। तो खबर अब भी दे सकता हूँ मैं आपको, और वो खबर जुड़ी हुई है HSSC से और HSSC के एग्ज़ाम से, जो कि फ़िलहाल पीछे हुआ था। ग्राम सचिव का एग्ज़ाम 9-10 जनवरी को हुआ था, जो कैंसिल हो गया था, और पटवारी और canal patwari का जो एग्ज़ाम होना था वो भी। तो अब खबर ये आ रही है HSSC की नोटिस है वो लास्ट में डाल दूंगा वीडियो का, आप देख लियो, और ओरिजिनल नोटिस है HSSC की साइट पर भी अवेलेबल है। खबर ये आ रही है कि जो HSSC के पटवारी और ग्राम सचिव के एग्ज़ाम थे, canal patwari के, तीनों अलग अलग कैटेगरी थी, और उस टाइम जो नोटिस जारी हुआ था उसके अकॉर्डिंग जो एग्ज़ाम अलग अलग होने थे, अब उनका एक कॉमन टेस्ट होगा। एक कॉमन टेस्ट पटवारी, ग्राम सचिव और canal patwari का, तीनों का एक कॉमन टेस्ट होगा। और कॉमन टेस्ट के बेस पर जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट होंगे उनसे उनकी प्रेफरेंस पूछी जाएंगी एग्ज़ाम के रिज़ल्ट डिक्लेयर होने के बाद में। यानी तीनों पोस्ट के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा, कॉमन टेस्ट हो जाएगा अब। और उस कॉमन टेस्ट के बेस पर जो जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट होंगे उनसे प्रेफरेंस पूछी जाएगी अलग अलग पोस्ट के लिए, पटवारी, canal patwari और ग्राम सचिव की। और इसके लिए अब दोबारा से फॉर्म ने रीओपन कर दिया गया है। 8 मार्च से लेके 22 मार्च तक फॉर्म है वो रीओपन हो गए हैं दोबारा, यानी 22 मार्च तक फॉर्म है वो रीओपन होंगे, लगेंगे, और 25 मार्च तक फीस है उसकी लास्ट डेट है।
तो वो नोटिस है वो आपको अभी दिखा देता हूँ, आप देख लेना, उसको पढ़ लेना। इंग्लिश में है, जिसकी इंग्लिश कमज़ोर हो वो किसी से पढ़वा लियो भाई, सीधी सी बात है। HSSC की साइट पर अवेलेबल है और इम्पोर्टेंट नोटिस है। तो अब कंपटीशन है वो थोड़ा और बढ़ने वाला है, क्योंकि पहले ही ग्राम सचिव के सात लाख कैंडिडेट थे, अब और जुड़ जाएंगे आठ मार्च से बाईस मार्च तक। canal पटवारी और पटवारी का भी कंपटीशन बढ़ने वाला है, लेकिन इन तीनों का अब कॉमन टेस्ट होगा और कॉमन टेस्ट के बेसिस पर जो है वैकेंसी के आधार पर कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। यानी शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट जो भी होंगे उनसे प्रेफरेंस पूछी जाएंगी, प्रेफरेंस के आधार पर उनको फिर बुलाया जाएगा आगे की कार्रवाई के लिए। तो वो नोटिस आपने दिखा दूँ, नोटिस भी देख लो आप, क्योंकि बिना प्रूफ के किसी की बात पर भरोसा करना ना चाहिए। आपको यह नोटिस भी दिखा देता हूँ और नोटिस आप चेक कर लेना ओरिजिनल साइट पे जाके HSSC की, ठीक है। तो आइए वो देख लेना नोटिस के है HSSC का। तो दोस्तों ये रहा वो नोटिस जो HSSC की ऑफिशियल साइट पर उपलब्ध उपलब्ध है, reopening of online application form, advertisement number सात दो हज़ार आठ दो हज़ार उन्नीस और नौ दो हज़ार उन्नीस, जो कि बारह छः, तेरह छः और चौदह छः ने पब्लिश हुई थी अलग अलग न्यूज़पेपर में, और ऑनलाइन फॉर्म में वो मांगे गए थे। किस पोस्ट के लिए? पटवारी, canal पटवारी और ग्राम सचिव की पोस्ट के लिए HSSC ने मांगे थे। तो अब उसमें यह बदलाव करा गया है कि इनकी रीओपनिंग हो गई है, और रीओपनिंग है कब से कब तक है? आठ मार्च से लेकर के बाईस मार्च तक दोबारा से इनको खोला गया है ताकि और कैंडिडेट हैं वो फॉर्म भर सकें, क्योंकि HSSC की कमाई है वो थोड़ी हुई थी। तो अब जो कैंडिडेट हैं उनकी संख्या बढ़ाने का प्रयास कर रहा है HSSC, ताकि कुछ और कैंडिडेट है इसमें जुड़ जाएं और थोड़ा खर्चा है वो आराम से निकल जाए HSSC का। तो इस खातर ये बढ़ा दिया गया है, रीओपन कर दिया गया है। और इसकी जो लास्ट डेट है वो बाईस मार्च है और रात में बारह बजे तक। फ़ीस की जो लास्ट डेट है वो पच्चीस मार्च है और शाम में पाँच बजे तक। तो आप देख सको ये ओरिजिनल नोटिस है HSSC की साइट पर अवेलेबल है। और ये भी कहा गया है कि कमीशन जो है यानी HSSC, वो इसके लिए एक कॉमन एग्ज़ाम है, कॉमन रिटन एग्ज़ाम है, वो तीनों पोस्ट के लिए करेगा, लेगा। और जो कैंडिडेट हैं इन पोस्ट के लिए वो शॉर्ट लिस्ट करे जाएंगे और उनके स्क्रूटनी होगी डॉक्यूमेंट्स की रिजल्ट के डिक्लेयर होने के बाद में, यानी कॉमन एग्ज़ाम का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाए उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी के लिए कैंडिडेट को बुलाया जाएगा और उनका प्रेफरेंस है वो पूछी जाएगी अलग अलग पोस्ट के लिए कि आप किस पोस्ट के लिए जाना चाहते हो। तो यानी जो टॉप कैंडिडेट होंगे उनको बुलाया जाएगा कॉमन टेस्ट के बाद में। आज का नोटिस है प्लेस पंचकूला, आप देख सकते हो तीन मार्च दो हज़ार इक्कीस का, और सेक्रेटरी HSSC Panchkula के द्वारा यह जारी किया गया। ऑफिशियल साइट पर उपलब्ध है अभी ये नोटिस, आप देख सकते हो इसको, ठीक है। तो कहीं फेक वेक के चक्कर में रहो, क्योंकि पीछे अभी एक नोटिस घूम रहा था जो कि फेक था और HSSC ने बाद में सफाई दी थी, और हो सकता है वो ओरिजिनल हो और बाद में सफाई इसलिए दे दी हो क्योंकि उनका मूड बदल गया हो।
क्योंकि ये रीओपन करना था, कंपटीशन बढ़ाना था और दूसरी बात HSSC के पास में खर्चा नहीं था, उस खर्चे को पूरा करने के लिए हो सकता है उन्होंने अब इनको रीओपन करा हो। तो ये रीओपनिंग होगी है फॉर्म की, तो इसका मतलब एग्ज़ाम है वो अब एक महीने तक तो पॉसिबल ही नहीं है, तो हो सकता है अप्रैल के लास्ट तक कुछ हो जाए। तो ये एग्ज़ाम कब होगा, लेकिन एग्ज़ाम जब भी हो आप अपनी तैयारी में जुटे रहिए, क्योंकि अब आपका कंपटीशन है वो और बढ़ गया है। तो आप अपनी तैयारी जारी रखिए और बाकी जो भी कैंडिडेट इसमें जुड़ेंगे उनको भी जुड़ने दीजिए और आप अपनी तैयारी वो जारी रखें और मेहनत के साथ में अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ें। तो ऐसी ऐसी जो और जानकारियाँ उनके लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।